साथियों चौथे दौर के मद्दान के बार और जो बातें निकल कर सामने आ रही हैं वो गौर करने लायक है कल तक कॉंग्रेस के नामदार कहते थे कि वो मोदी मोदी के प्रभाव को और मोदी के औरा को इस औरा से डरते हैं अब वो खुड कर कहने लगे हैं कि वो मोदी से तब तक नहीं चीच सकते जब तक मोदी की महनत मोदी की इमेंदारी और मोदी की भारत भक्ती पर दाग नहीं लगा सकते उत्तर पदेश के साथियों अब आपको समझ आ रहा होगा कि पिछले तीन साल से जो जूट पर जूट बोला जा रहा है रोज नए जूट गड़े जाते हैं रोज मोदी पे किचड उछाला जाता है उसका मकसद क्या है एक जूट का पुलिंदा बना दिया उसको राफेल नाम दे दिया और जूट बोलते गए जहां गए जितना जोर से बोल सकते हैं मोदी की छबी खराब करना मुझे पानी पी पी कर गालिया देने के बाद जब ये लोग मुझे तक नहीं पहुँच पाए तो अब मेरी छबी को कुचलना चाहते हैं नामदार कान खोल करके सुन लो ये मोदी सोने की चमच लेके पैदा नहीं हुआ है ये मोदी राज परिवार में पैदा नहीं हुआ है ये मोदी भारत मा की दूल फाग फाग करके बड़ा हुआ है ये मोदी पाँच दसक तक बिना रुके बिना थुके कभी ठके बिना एक निश्ट एक लक्ष्या सिर्पर सिर्फ भारत माता उसके लिए जिये आए उसके लिए तपस्या करता रहा है पाँच पचास इंटर्यू दे करके टीवी स्कीन पर आकर के गालिया दे करके पचास साल की मोदी की तपस्या को तुम धूल में नहीं मिला सकते आपके पिताजी को आपके राग दिरबारियों ने मिस्टर क्लीन बना दिया था गाजे बाजे के साथ मिस्टर क्लीन मिस्टर क्लीन चला था लेकिन देखते ही देखते ब्रश्चाचारी नंबर बन के रुपे उनका जीवनकाल समापत हो गया नामदार यह हंकार आपको खा जाएगा यह हंकार आपको छोड़ेगा नहीं यह देश गल्पिया माफ करता है यह देश दोखे बाजी को कभी माफ नहीं करता लेकिन इन लोगों ने बाईो बहनों यह नामदार ने कभी सुना नहीं होगा लेकिन मजबूरन आज मुझे सुनाना पड़ रहा है कभी मुझे डर लगता है कि सुनाते समय कहीं मेरे भीतर कोई अहंकार ना आ जाएं लेकिन मैं तो आपके चर्णों में समर्पित हूँ और इसलिए आपकी तरफ से आपकी तरफ से सुनाना चाहता हूँ न मैं गिरा और न मेरी उमीदों के मिनार गिरे पर कुछ लोग पर कुछ लोग मुझे गिराने में कई बार गिरे और अच्छ लोग पर से समाँ SU